Hello everyone, welcome to the new video from StudyBuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। सो यार आज के वीडियो के अंदर एक और इम्पोर्टेंट अपडेट है कि Nirma University जो कि है गुजरात की है, उसके forms आ चुके हैं। आज की वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिटेल करने वाले Admission Procedure के बारे में, प्लेसमेंट्स के बारे में, फीस स्ट्रक्चर के बारे में, एग्जाम्स कौन से लेते हैं, कैसे फॉर्म भरना है, सारी चीज़ों के बारे में हम शुरू बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request you please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पे आपको CAT-MBA के मॉक्स एंड वीडियोस भी मिलते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है studybuzz underscore education. And friends अगर आप StudyBuzz के Pendrive कोर्स में या किसी क्रैश कोर्स में एनरोल करना चाहते हो तो कंप्लीट डिटेल्स आपको हमारी वेबसाइट www.studybuzz.co.in पे जाके मिल जाएगी। और हर Pendrive के साथ आपको मिलता है एक पोर्टल जिसमें आपको E-books की facility, topic wise test, sectional mocks, weekly current affairs और ये सारे फुल लेंथ मॉक्स भी मिलते हैं। इसके अलावा आपको एक study planner का भी फीचर मिलता है जिसके अंदर आप एक ऑर्गेनाइज मैनर के अंदर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। इसके रिलेटेड कोई भी query है तो आप हमारे इस हेल्पलाइन नंबर 9958937705 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर सबसे पहले बात करें Nirma University की, Nirma University in short NU भी बोला जाता है, कहाँ पे सिचुएटेड है? अहमदाबाद गुजरात के अंदर ये सिचुएटेड है, नैक एक्रेडिटेड है। अगर इस इंस्टीट्यूट के नंबर्स के बारे में बात करें तो ये कहते हैं कि they give numerous opportunities to its students and उनको स्ट्राइव करते हैं और इक्विप करते हैं by providing them with skills, ability, knowledge and required for lifelong learning and success. It is reputed from outstanding caliber of students, क्योंकि स्टूडेंट्स का कैलिबर अच्छा है, graduating from its undergraduate and postgraduate programs, और एलुमनाइज ने अपने आप को डिस्टिंग्विश्ड किया है और उनकी अचीवमेंट्स भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है in industry, academic research, business, government and society. आप देख सकते हैं 26 इयर्स हो चुके हैं इनको, 64 इनके फैकल्टी मेंबर्स हैं, 1603 इसमें एक्टिव स्टूडेंट्स हैं एंड 6000 प्लस इनका एलुमनाई बेस है। अगर फ्रेंड्स हम courses के बारे में बात करें स्पेसिफिकली MBA में, तो इनके दो प्रोग्राम्स हैं। एक है इनका MBA का प्रोग्राम, कोर MBA का प्रोग्राम जिसमें 240 सीट्स हैं, और दूसरा है इनका MBA इन HRM का प्रोग्राम जिसमें 30 सीट्स हैं। अगर फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी के बारे में बात करें तो एलिजिबिलिटी वही है, 3 इयर्स आपकी बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए minimum after 12 years of formal schooling, किसी भी डिसिप्लिन से हो सकती है, विद मिनिमम 50% मार्क्स आपके होने चाहिए या इक्विवेलेंट CGPA होना चाहिए। जो बच्चे फाइनल ईयर के अंदर भी है अपनी ग्रेजुएशन के, वो भी एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए, बट ये है कि प्रोग्राम शुरू होते ही उनको अपना रिजल्ट सबमिट करना होगा। कैट का ही ये स्कोर एक्सेप्ट करेगा और कोई स्कोर एक्सेप्ट नहीं करेगा, ना ही जैट ना ही सीमैट। और एप्लीकेशन फॉर्म एंड फी आपको इसका सेपरेटली भरनी पड़ेगी जिसकी फीस है 1500 रुपीज़। अगर आप इसका सेपरेट फॉर्म नहीं भरते तो आपको Nirma University कंसिडर नहीं करेगी। अगर फ्रेंड्स हम Admission Procedure के बारे में बात करें तो किन किन चीज़ों के ऊपर ये कितना कितना वेटेज दे रहे हैं। सबसे पहले कैट को ये 60% वेट देंगे, उसके बाद पीआई को ये 20% वेट देंगे।
थीम डेवलपमेंट एंड प्रेजेंटेशन को टेन परसेंट वेटेज देंगे एंड अकेडमिक परफॉर्मेंस को ये टेन परसेंट वेटेज देंगे। अगर हम बात करें टेन परसेंट अकेडमिक परफॉर्मेंस को किस तरीके से देंगे, सबसे पहले हम बताते हैं कि वर्क एक्स को भी ये टेन पॉइंट्स देंगे, full time relevant work ex होना चाहिए। और अकेडमिक परफॉर्मेंस में pre final graduation, pre final का मतलब क्या है कि मान लीजिए आपकी ग्रेजुएशन थ्री इयर्स की थी तो ये सिर्फ पहले दो साल को वेटेज देंगे, और अगर आपकी ग्रेजुएशन चार साल की थी तो सिर्फ first plus two plus three, तीन साल को वेटेज देंगे, फाइनल ईयर को कंसिडर नहीं किया जाएगा। क्लास ट्वेल्व को थर्टी परसेंट वेटेज दी जाएगी, क्लास टेन को ट्वेंटी परसेंट वेटेज दी जाएगी। अगर फ्रेंड्स हम टाइमलाइन के बारे में बात करें कि फॉर्म्स कब आ रहे हैं, तो फॉर्म्स ऑलरेडी इसके आ चुके हैं। लास्ट डेट इसकी दिसंबर 2022 है, यानी कि कैट के बाद। ऑल्दो इन्होंने अभी स्पेसिफिक डेट मेंशन नहीं करी है, हो सकता है बड़ी जल्दी ये अपनी वेबसाइट के ऊपर लास्ट डेट मेंशन कर दें। अगर आपको इस कॉलेज का फॉर्म भरना है तो आपको इसका लिंक इनकी वेबसाइट के ऊपर भी मिल जाएगा, अदरवाइज ये इनका लिंक है admissions dash M B A dot Nirma uni dot A C dot in slash student, और यहाँ पे आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे जाना है, अपनी डिटेल्स डालनी है, रजिस्टर करना है और आपकी फॉर्म फिलिंग ओपन हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स हम फीस स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो फीस स्ट्रक्चर टू इयर्स का आपकी स्क्रीन के सामने है, आप देख सकते हैं tuition fee five lakh rupees है, स्टूडेंट एक्टिविटी फीस और ये सारी फीस का अगर हम टोटल कर दें तो एक साल के जो एक्सपेंसेस हैं वो अराउंड सेवन लाख रुपीज़ के हैं। तो यानी कि टू इयर्स के अगर हम एक्सपेंसेस अगर जोड़ लें, जिसमें फीस स्ट्रक्चर, रहना, खाना पीना, रहना, सब कुछ इंक्लूडेड जो हो जाएगा वो अप्रॉक्सीमेटली फोर्टीन लैक्स हो जाएंगे। तो हम फोर्टीन लैक्स से थोड़ा सा ऊपर ही लेके चलते हैं बिकॉज ये कह रहे हैं ट्यूशन फी रिवाइज हो सकती है। तो फोर्टीन टू फिफ्टीन लाख रुपीज़ आपके टू इयर्स के एक्सपेंसेस आने वाले हैं अगर आप Nirma University से पढ़ाई करते हैं तो। अगर फ्रेंड्स हम कट ऑफ के बारे में बात करें तो सिंस ये सिर्फ कैट कट ऑफ एक्सेप्ट करता है तो इसकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो अराउंड 75 टू 80 परसेंटाइल है। अगर आप इसके अराउंड ला सकते हो तो आपको Nirma University से कॉल आ सकती है। लेकिन फिर बता देते हैं कि ये जो डेटा है ये अप्रॉक्सीमेशन का है, एक्चुअल कट ऑफ इंस्टीट्यूशन के डिस्क्रिप्शन पे वेरी हो सकती है। फॉर एग्जैक्ट कट ऑफ आपको इंस्टीट्यूशन को कॉन्टैक्ट करना चाहिए। अगर फ्रेंड्स हम दो साल लगाने वाले हैं, फोर्टीन फिफ्टीन लाख रुपीज़ लगाने वाले हैं, तो हमारी प्लेसमेंट्स कैसे हो सकती है, तो इसके लिए पहले बैच स्टैटिस्टिक्स को देख लेते हैं। काफ़ी बैलेंस बैच था और आप देख सकते हैं वन नाइन्टी नाइन स्टूडेंट्स मेल थे, यानी कि फिफ्टी नाइन परसेंट बच्चे मेल्स थे, फोर्टी वन परसेंट बच्चियाँ फीमेल्स थी जो कि वन थर्टी नाइन थी। वर्क एक्स में टू इयर्स एंड अबव वाले फोर परसेंट थे, अप टू वन ईयर वाले सेवनटीन, अ, परसेंट थे, उसके बाद वन टू टू ईयर वाले थर्टी परसेंट, अ, थर्टी स्टूडेंट्स थे sorry, and freshers two seventy nine students थे, यानी कि मैक्सिमम बैच इनका फ्रेशर्स का बैच था। और आप देख सकते हो two thirty six students M B A general में थे और thirty eight students M B A H R M में थे।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी आप देख सकते हो, 122 स्टूडेंट्स मैनेजमेंट से थे, 28 अदर्स से थे, 91 इंजीनियर्स थे, 97 कॉमर्स से थे। स्पेशलाइजेशन में मैक्सिमम बच्चे मार्केटिंग में गए हैं 161, फिर फाइनेंस में गए हैं और फिर H R M and operations में। एंड फ्रेंड्स, अगर प्लेसमेंट्स का डेटा अगर हम देखें तो आप देख सकते हो 100% स्टूडेंट्स की प्लेसमेंट हुई है। 102 नंबर ऑफ कंपनीज ने विजिट किया था। 26 लाख रुपीज़ हाईएस्ट सैलरी थी, 10.5 लाख रुपीज़ एवरेज सैलरी थी, 10 लाख रुपीज़ मीडियन सैलरी थी। 22, अ, जो स्टूडेंट्स थे वो एंटरप्रेन्योरियल स्टैंड के अंदर चले गए, यानी कि उन्होंने प्लेसमेंट नहीं ली और वो बिजनेस अपना करेंगे। टॉप 50 जो बच्चे थे उनकी जो सैलरी थी वो 16 लाख रुपीस की एवरेज सैलरी थी और जो टॉप 100 बच्चे थे उनकी 13.21 लाख रुपीस की एवरेज सैलरी थी। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ था Nirma University के बारे में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक ज़रूर करना। ऐसी वीडियोस हम फ्यूचर में भी बनाते रहेंगे, जिन जिन कॉलेजेस का फॉर्म आ जाएंगे तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। अगर आपकी कोई भी query है तो आप हमें whatsapp या ईमेल भी कर सकते हो। प्लीज़ हमारे साथ इंस्टाग्राम पर ज़रूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आपको Pendrive कोर्स में एनरोल करना है तो ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। So thanks a lot friends, all the best, God bless you.